आप सभी को वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। आइए लेकर चलते हैं आज के कुछ बेहतर और प्यारे से सवालों की तरफ। मैं हूं आपका अभिषेक त्रिपाठी और आप देखना शुरू कर चुके हैं MD Classes का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। तो आइए लेकर चलते हैं एक धमाकेदार शानदार से सेशन की तरफ। और आज के इस सेशन में क्या है खास, आप जानते हैं कि बेहद जल्दी हम लोग आपके लिए पूरी तरह से पूरी युद्ध स्तर पर आपके एग्जाम की तैयारी कराते रहेंगे, कराने वाले हैं, जिसमें आपके लिए आप जानते हैं कि 9 तारीख को सुबह 9 बजे एक शानदार सा सेशन भी है। तो चलिए आज साइंस में टॉप 50 क्वेश्चंस की श्रृंखला में आइए पहले क्वेश्चन के तरफ चलते हैं। पहला क्वेश्चन का जवाब सभी लोग दीजिएगा। अरे वाह, धीरज जी, जयपाल, ओम, संदीप, रिंसु, मनीष, रवि प्रकाश, सभी का स्वागत है, सभी लोगों का स्वागत है। बताइए क्या होगा इस सवाल का जवाब, तेजी से जवाब दीजिएगा। ल्यूमेन किसका मात्रक होता है? दोस्त आप जानते हैं ल्यूमेन पूछा हुआ है, जैसे प्रकाश मिति, तरंग दैर्घ्य, ज्योति फ्लक्स। आप जानते हैं कि सात जो है मूल राशियां हैं और दो पूरक राशियां होती है। कितनी मूल राशियां होती है? सात जो होती है ना मूल राशियां होती हैं, आप सभी को पता होगा। सात मूल राशियां हैं। कौन कौन सी? लंबाई है, द्रव्यमान है, समय है, ये सबकी बीमा लिख रहा हूं, हाँ समय है, विद्युत धारा है, इसके अलावा तापमान है, तापमान के अलावा क्या है, पदार्थ की मात्रा है, मोल, और एक है आपके पास कैंडेला। ये सात मूल राशियां हैं। दो आपके पास क्या है, पूरक राशियां हैं, एक रेडियन और एक हाँ कहते हैं स्टेरेडियन। आप जानते हैं इन दोनों के बारे में क्या होती है, प्लेन एंगल और सॉलिड एंगल। यहां पर ज्योति फ्लक्स आपका आंसर होगा। ज्योति फ्लक्स का मात्रक क्या होता है, ल्यूमेन होता है। क्या मात्रक होता है भाई? ल्यूमेन होता है। बहुत बढ़िया रिंकू, एकदम सभी से एक ही आग्रह है, सेशन को शेयर कीजिए और धमाकेदार जोरदार तरीके से आज के क्लास के तरफ चलिए। चलिए तो शुरुआत करें। दूसरा क्वेश्चन पूछा है, प्लांक नियतांक एच की बीमा समान होती है। दोस्त प्लांक नियतांक आप जानते होंगे, एक प्लांक का क्वांटम सिद्धांत है। प्लांक का क्वांटम सिद्धांत का नाम सुना होगा, क्वांटम सिद्धांत। और ये जो प्लांक का क्वांटम सिद्धांत है वो क्या कहता है? कहता है एनर्जी जो है आवृत्ति के समानुपाती होती है। E is directly proportional to nu. अब बहुत नहीं बेटा सूरज गलत हो गया फार्मूला। E बराबर क्या होगा, H nu. तो ध्यान से आपको फार्मूला सीखना है, E बराबर H nu, और यहां पर H क्या होता है, प्लांक नियतांक 6.63 into ten to the power 23 joule into second. कुछ लोग कहेंगे सर जी 6.626 है, बिल्कुल 626 है, इसी को जूल इंटू सेकेंड कहेंगे, जूल इंटू सेकेंड कहेंगे। तो किसके मात्रक के समान है?
<clears throat> बताइए। कोणीय संवेग के, बिल्कुल सबने यहां पे सही जवाब दिया है। किसके समान है? कोणीय संवेग के। देखिए ऊर्जा का समान तो होगा नहीं, ठीक है। संवेग का क्या होता है? किलोग्राम मीटर पर सेकंड, तो यहां पर यह भी नहीं होगा और यह भी नहीं होगा, तो कोणीय संवेग के समान होगा। चलिए अगला पूछा है, यदि पृथ्वी की त्रिज्या को हम एक प्रतिशत घटा दे, हमने क्या कहा, पृथ्वी की त्रिज्या को एक प्रतिशत घटा दे तो जी पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो आपने पढ़ा होगा जी यानी गुरुत्वीय त्वरण को कहते हैं। जी किसको कहते हैं भाई? गुरुत्वीय त्वरण है। और जी का मान आप जानते हैं परिवर्तित होता है, स्थान या स्थिति के साथ जी का मान परिवर्तित होता है। और जी का मान होता कितना है? 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। हम लोग सहूलियत के लिए 10 ले लेते हैं, लेकिन जी का मान कैसे परिवर्तित होता है? गुरुत्वीय त्वरण, तो capital G capital M upon R square. तो जी का मान देखिए कैसे परिवर्तित होता है। यहां पर आप देख रहे हैं द्रव्यमान और त्रिज्या, क्लियर है ना? तो पूछा है जी, अब आर पूछा, कह रहे हैं त्रिज्या आर घटा दिया जाए, अगर आर को घटाएंगे तो जी का मान क्या होगा? बढ़ेगा। अगर आर को घटाओगे तो जी का मान क्या होगा? बढ़ेगा। आर को घटाने पर जी का मान क्या होता है? बढ़ता है। इसके जवाब सूरज का सही है और बिल्कुल एस टी एच कोई है, राज का सही है। बाकी लोग थोड़ा समझिए, समझिए सवाल कहां था, एकदम बड़ा कॉन्सेप्ट के साथ चीजों को सिखा रहा हूं। एक क्वेश्चन और है, पहले ये तो आप कर सकते हैं। किसी वस्तु का मोमेंटम 20% घटा दिया जाता है तो गतिज ऊर्जा में कितने की कमी होगी? बता पाओगे? गतिज ऊर्जा में कितने की कमी होगी? अब देखो यहां पर गतिज ऊर्जा मोमेंटम के फॉर्मूले के साथ पहले देखो, गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला देखो P square upon two M, और इसी को हम हाफ एम वी स्क्वायर के रूप में भी लिखते हैं। तो यहां पर गतिज ऊर्जा जो होती है ना, संवेग के स्क्वायर के समानुपाती होती है। गलत तो नहीं कहा? संवेग के किसके समानुपाती होती है? स्क्वायर के समानुपाती होती है। ये है ना। अब आप क्या कहेंगे, आपसे क्या कह रहा है क्वेश्चन में, वस्तु का संवेग 20% घटा दिया जाए, यानी पहले संवेग कितना था 100, 100 जूल, बाद में संवेग कितना हो गया है, जो नया संवेग बनेगा वो 20% घटा दिया जाए, यानी 80 जूल हो गया। पहले संवेग 100 था, बाद में संवेग कितना है, 80 जूल है। तो आप जानते हैं गतिज ऊर्जा kinetic energy 1 upon kinetic energy 2 is equal to P one का स्क्वायर अपान पी टू का स्क्वायर। पी वन क्या था 100 का स्क्वायर और पी टू क्या है 80 का स्क्वायर। यही तो है। बोलिए गतिज ऊर्जा में कितने प्रतिशत की कमी होगी? तो यहां पे आपको निकालना होगा 100 का स्क्वायर क्या होगा, 10 के बाद चार जीरो तीन जीरो, और यहां पे आठ अट्ठाईस चौसठ होता है, यहां पर दो जीरो। ये आप इस हिसाब से अपना फार्मूला डेवलप करिएगा। गतिज ऊर्जा में कमी पूछा है तो यहां पे क्या होगा, देखो एक मिनट, ये फार्मूला नहीं लगेगा। यहां पे पहले गतिज ऊर्जा कितनी थी तो 100 P square upon two M, बाद में कितनी हो गई तो बाद में हो गई 80 P square upon two M. बोलो क्लियर है? कहेंगे सर जी गतिज ऊर्जा में कमी कितनी आई, तो kinetic energy minus kinetic energy dash, यही गतिज ऊर्जा में कमी है। तो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी बटा प्रारंभिक काइनेटिक एनर्जी गुणे 100, यही तो है प्रतिशत कमी। तो प्रतिशत कमी में चेंज इन काइनेटिक एनर्जी कितना होगा, तो आप जानते हैं 100, हाँ यहां पर 20 P square upon two M, प्रारंभिक कितना है, प्रारंभिक है आपका 100 P square upon two M, तो ये P square upon two M से काट दो और 100 से गुणा कर दो, तो 20 25 या यहां पे 100 से 100, 20% आएगा। कुछ मिस्टेक हो रहा है दोस्त, इस क्वेश्चन में कुछ मिस्टेक हो रहा है, ठीक है। हाँ क्या हुआ, अच्छा 36%, बिल्कुल आंसर तो यहां पे 36 ही बनता है, ठीक है। एक बार मैं फिर से देख लेता हूं। हाँ पहले गतिज ऊर्जा कितनी थी, मान लिया गया 100 P square upon two M, बाद में गतिज ऊर्जा 20% की कमी हो गई तो 80 P square upon two M, तो गतिज ऊर्जा में कमी, तो कमी कितनी है 20 P square upon two M की है, एलसीएम कर ले, हाँ बिल्कुल। और प्रारंभिक कितनी है, 80 है यहां पर। आठ अट्ठाईस चौसठ, ओके ओके, यहां पर मिस्टेक हुआ है बेटा, सॉरी, गलती देखिए कहां पे हुआ है, बिल्कुल मैं सही कर देता हूं इसको। यहां पर मिस्टेक हुआ है, दोबारा क्वेश्चन को करने में मिस्टेक हो गया था। यहां पे देखिएगा, यहां पे जब हमने लिखा वहीं पे गलती हो गई है। 100 पी का स्क्वायर करना है और यहां पे टू एम। क्वेश्चन का तरीका सही था, पहले हमने सही किया था P square upon two M, और यहां पे क्या होगा 80 पी स्क्वायर, हाँ तो यहां पे जब निकालोगे आठ अट्ठाईस चौसठ सौ P square upon two M आएगा। ओके चलिए, अब यहां पर जब गतिज ऊर्जा में कमी निकालोगे ना, गतिज ऊर्जा में कितने की कमी आई, तो यहां देखना यहां देखते हैं कैसे निकालते हैं। यहां पे अब इसमें से इसमें से उसको घटाते हैं, तो आप देखिएगा दस, हाँ बिल्कुल, तो यहां पे दस हजार में से चौसठ सौ को घटा दीजिए और यहां पर P square upon two M, और नीचे क्या होगा आपके पास, नीचे भी होगा आपके पास hundred P square upon two M, और साथ में सौ से गुणा कर दीजिए, ये वाला कट जाएगा, सौ वाला कट जाएगा, और यहां पर सौ वाला नहीं, यहां पे फिर से मिस्टेक हो जाता, देखो P square upon two M, तो सौ से दो जीरो काट दो, यहां पे आपका आ जाता छत्तीस सौ बटा सौ, जीरो से जीरो गया छत्तीस परसेंट। तो देखो जब बीस परसेंट घटाने की बात करेगा तो छत्तीस बताना, जब भी बीस परसेंट घटाने की बात करेगा, ये क्वेश्चन बड़ा फेमस है, मैं तो सॉल्व करके दिखाना चाह रहा था, मिस्टेक ये हो गया था ना, जब स्क्वायर किए, स्क्वायर करने में गलती हो गई, तो स्क्वायर नहीं कर पाए, हम डायरेक्ट लिख दिए थे। तो यहां पे स्क्वायर करके घटा के करोगे, कैसे निकालते हैं, गतिज ऊर्जा में हानि बटा प्रारंभिक गतिज ऊर्जा गुणे सौ, ठीक है, चलिए ओके। अगला है सौ वाट तथा पांच सौ वाट के बल्ब के प्रतिरोधों के अनुपात क्या होगा यदि वोल्टता समान हो। प्रतिरोधों का अनुपात क्या होगा, अगर देखो यहां पर आप जानते हैं P बराबर होता है V square upon R, यही होता है। अगर वोल्टता समान हो तो पूछा है प्रतिरोधों का अनुपात क्या होगा, तो यहां से प्रतिरोध का अनुपात निकालने के लिए कह रहा है, तो R is inversely proportional to one upon P, और यहीं से फार्मूला डेवलप करके बताओ कैसे निकालोगे, R1 one upon R two बराबर P2 upon P1, P2 कितना है 500 वाट और P1 कितना है 100 वाट। तो यहां पर क्या करोगे, दो जीरो से दो जीरो गया, फाइव रेशियो वन ये आ गया, फाइव रेशियो वन आ गया, क्लियर है, क्योंकि विभव क्या है समान दिया था। पूछा है मनुष्य का तापक्रम जो है 60 डिग्री सेंटीग्रेड है, तो उसका ताप फारेनहाइट में क्या होगा। देखिएगा फारेनहाइट में पूछा है तो आप जानते हैं ना डिग्री सेंटीग्रेड बटा पांच, डिग्री फारेनहाइट माइनस बत्तीस बटा नौ। डायरेक्ट फार्मूला चाहते हो तो यहां से ले लो, नौ बटा पांच सेंटीग्रेड को लिख के बत्तीस जोड़ दो, बारह पचे साठ होता है, बारह नवा एक सौ आठ होता है, बत्तीस जोड़ दो, क्या चालीस हो गया क्या, कितना बना? 140। बहुत बढ़िया, 140 बना। क्लियर, कोई डाउट तो नहीं? सभी को समझ में आया? और पूछेगा किस टेम्परेचर पर डिग्री सेंटीग्रेड डिग्री फारेनहाइट के बराबर होगा, तो आप दोनों के जगह पर x मान लेना, x। और जब मानोगे तो आंसर कितना आएगा मेरे भाई? यहां आंसर आ जाएगा माइनस फोर्टी आ जाएगा। कितना आ जाएगा? माइनस फोर्टी आ जाएगा। अच्छा, अगर पूछेगा कि 32 डिग्री सेंटीग्रेड, 32 डिग्री फारेनहाइट कितने सेंटीग्रेड के समान है, तो जीरो के। और 212 डिग्री फारेनहाइट किसके समान है, तो 100 डिग्री सेंटीग्रेड के। तो सेंटीग्रेड और फारेनहाइट को कंपेयर में याद रखना, 32 जीरो के और 212 100 डिग्री सेंटीग्रेड के। ठीक है, पूछा है हाइपरमेट्रोपिया दूरदृष्टि दोष किसके प्रयोग से ठीक किया जा सकता है? दूरदृष्टि दोष को किसके प्रयोग से ठीक किया जा सकता है? जवाब दीजिएगा। हाँ, दूरदृष्टि दोष को किसके प्रयोग से ठीक किया जा सकता है? यहां पे क्या लोगे बताओ? दूरदृष्टि दोष को किसके प्रयोग से ठीक किया जा सकता है? तो यहां पे क्या समझोगे? पहली बात कि दूरदृष्टि दोष के लिए जो ट्रिक दिए थे, हद से उतरो। क्या ट्रिक है भाई? हद से उतरो। तो ह से क्या होता है? हाइपरमेट्रोपिया। और द से क्या होता है? दूरदृष्टि दोष। तो सीधी सी बात है, कौन सा लेंस आ जाएगा? उत्तल लेंस आ जाएगा। अच्छा, निकट दृष्टि दोष का ट्रिक क्या था? मन में आओ। क्या था? मन में आओ। न से क्या था? निकट दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष। और यहां पर म से मायोपिया। तो यहां पे कौन सा लेंस लगाया जाता है? अवतल लेंस। अच्छा, दूर दृष्टि दोष में नजदीक नहीं दिखता है और नजदीक यानी निकट दृष्टि दोष में दूर नहीं दिखता है। चलिए अगला है सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक। यहां देखो, ये गुरुत्वाकर्षण का चैप्टर से सवाल है। सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक का विमीय सूत्र कौन सा है? वैसे ये न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण नियम के तहत बल का फार्मूला है, ये आपने पढ़ा होगा। और जी का मान क्या होता है भाई? 6.67 into ten to the power minus eleven. अब यहां पर यूनिट आपको याद रखना है, newton metre square upon KG square, यही होता है newton metre square upon KG square. Newton को क्या बोलोगे? M L T minus two, M L T minus two. अब मीटर स्क्वायर को एल स्क्वायर और किलोग्राम स्क्वायर को क्या बोलोगे? एम स्क्वायर। अब यहां से सॉल्व कर लो भाई, एम के ऊपर आ गया माइनस वन, एल के ऊपर आ गया थ्री और टी के ऊपर minus two. M minus one, L का पावर थ्री और टी माइनस टू, ये हो गया डी ऑप्शन हो गया। तो एक बार भैया जयकारा लगा के सभी लोग थोड़ा एक बार शेयर करो और लाइक धमाकेदार करो। इसमें सदिश राशि बताना है, सदिश राशि, सदिश।
सदिश राशि को हम वेक्टर कहते हैं, वेक्टर। अब वेक्टर का मतलब क्या होता है? विजय, विक्ट्री। वेक्टर का मतलब क्या होता है? विक्ट्री होती है, और विक्ट्री होती है। और वेक्टर के पास मैग्नीट्यूड होता है। वेक्टर के पास क्या होता है भाई? मैग्नीट्यूड। और डी से क्या होता है? डायरेक्शन। आज की क्लास आप जिस कोचिंग पर देख रहे हैं उस कोचिंग का नाम क्या है बताओ? नाम क्या है भाई? MD Classes है कि नहीं? यानी एक सही दिशा में आपकी तैयारी होगी, हाँ, प्रॉपर मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन के साथ। तो शक्ति कैसा है? शक्ति का फार्मूला देखो, शक्ति का फार्मूला होता है W अपान टी। शक्ति का फार्मूला होता है M G H अपान टी। शक्ति का फार्मूला होता है एफ एस अपान टी। शक्ति का फार्मूला होता है half M V square upon T. ये सब शक्ति के फार्मूले हैं। हाँ, धारा अदिश राशि है, अदिश राशि है। ये कैसी राशि है? अदिश राशि है। यहां पे सदिश कौन सी है? कोणीय संवेग। ओमेगा से दर्शाते हैं, कोणीय संवेग को ओमेगा से दर्शाते हैं, कोणीय संवेग नहीं, कोणीय संवेग को एल से दर्शाते हैं, एल बराबर एम वी आर. पूछा है सामान्य वैद्युत उपकरण के लिए फ्यूज तार में कैसा गुण होना चाहिए? फ्यूज तार क्या करेगा भाई? अगर हम फ्यूज तार के बारे में पूछे तो आप क्या बताएंगे? फ्यूज तार में कैसा गुण होना चाहिए? फ्यूज तार की बात पूछा है। यहां पे चुनिए एक एक जवाब। देखिएगा यहां पे ऑप्शन बड़ा आराम से दिया गया है, कहीं पर मैचिंग का ऑप्शन नहीं है जिससे आप निकाल सके। लोग आंसर ऑप्शन से भी निकालते हैं आंसर। यहां पर क्या निकालोगे? मोटा तार होना चाहिए कि पतला तार होना चाहिए? आप इसमें से एक जवाब देना है आपको। आप जानते हैं आर बराबर क्या होता है? रोयल अपान ए। अगर ए जो है ज्यादा होगा तो तार मोटा होगा, अगर मोटा या मोटी एक ही बात है। अच्छा, ए कम होगा तो तार पतला होगा, या तो तार मोटा होगा या तो तार पतला होगा। अब देखो स्त्रीलिंग में कहे तो मोटी या पतली, लेकिन ये सब बोलना उचित नहीं है। यहां पे रोयल अपान ए है ना, तो आप बताइए प्रतिरोध फ्यूज तार जो होता है ना, फ्यूज वायर, उसका प्रतिरोध क्या होता है? लो होता है कि हाई होता है? लो होता है। तो यहां पर जाहिर सी बात है तार कैसा होना चाहिए? पतला, और गलनांक भी कैसा होना चाहिए? निम्न होना चाहिए। तो यहां पर ये वाला ऑप्शन होगा टू और थ्री, है ना। अच्छा, बल्ब के बारे में कई के बार पूछता है, बल्ब के बारे में, तो बल्ब में एक फिलामेंट होता है, तंतु, यही वो तंतु है जहां पर विद्युत ऊर्जा प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित होती है। अगर इसमें रेजिस्टेंस ज्यादा डाल देते हैं तो वही विद्युत ऊर्जा उष्मा ऊर्जा भी देती है, उष्मा ऊर्जा भी देती है। और इसका गलनांक जो है, मेल्टिंग पॉइंट जो है, वेरी हाई होना चाहिए। गलनांक क्या, कैसा होना चाहिए? बहुत ज्यादा उच्च होना चाहिए। लेकिन बल्ब की बात है तो बल्ब में रेजिस्टेंस अगर ज्यादा होगा तो हीट ज्यादा देगा। लेकिन अगर आयरन की बात करें, आयरन में बल्ब से ज्यादा रेजिस्टेंस होता है, क्योंकि यहां पर नाइक्रोम का बना हुआ फिलामेंट होता है, यानी जो निकिल प्लस क्रोमियम का है। किसका है? निकिल प्लस क्रोमियम का है। अगले सवाल के तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में कौन ठोस, द्रव और गैस पर ताप के प्रभाव को व्यक्त करता है? ठोस, द्रव और गैस। अब देखिएगा, अगर हम बात करें पदार्थ के अवस्था की, तो सबसे पहले तो आप देख लीजिएगा, जो पुरानी तैयारी करने वाले हैं वो भी थोड़ा सचेत रहेंगे। पदार्थ की कितनी अवस्था हो? पांच अवस्था है भाई। और कौन कौन सी पदार्थ की पांच अवस्था है? तो कहेंगे सर जी सॉलिड, लिक्विड और गैस। गैस को गर्म करोगे तो कौन सी अवस्था मिलती है? प्लाज्मा। और सॉलिड को और ठंडा करोगे तो क्या मिलती है? तो कहोगे बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। तो पदार्थ की अब अवस्था कितनी हो चुकी है? पांच हो चुकी है, पांच अवस्था है, भूलिएगा नहीं। बोस आइंस्टीन कंडेंसेट की खोज सत्येंद्रनाथ बोस ने की थी। और यहां पर देखो लिक्विड है, क्या है? लिक्विड है। तो लिक्विड को अगर सॉलिड में कन्वर्ट कर दे तो क्या बोलेंगे? कहेंगे sir ji option number B, freezing बोलेंगे, फ्रीजिंग बोलेंगे सर जी। और अगर सॉलिड को लिक्विड में बदल दे तो क्या बोलेंगे? कहेंगे sir ji option number A, melting बोलेंगे, है ना, मेल्टिंग बोलेंगे। तो दो ऑप्शन, डिपोजिशन भी तो इसी से जुड़ा हुआ है, तो यहां पे इनमें से सभी लगा दे, बिल्कुल। हाँ, एक सवाल और देखिएगा, पूछा है, ये क्वेश्चन सोचने वाला है, कह रहा है निम्न कण एक ही गतिज ऊर्जा के साथ चल रहे हैं, गतिज ऊर्जा क्या कर दिया? समान कर दिया। पूछ रहा है सबसे अधिक संवेग किसका होगा? तो गतिज ऊर्जा समान कर दिया, तो गतिज ऊर्जा के ये वाला फार्मूला इस्तेमाल करेंगे, ये वाला नहीं इस्तेमाल करेंगे, इससे क्वेश्चन को करेंगे। कह रहा है गतिज ऊर्जा समान है, तो गतिज ऊर्जा अगर सभी का समान होगा तो क्या होगा? संवेग के साथ रेशियो कैसा बनेगा? यहां पर क्या इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन, अब इलेक्ट्रॉन का मास इलेक्ट्रॉन से ज्यादा मास किसका होता है?
इलेक्ट्रॉन, ड्यूट्रॉन, प्रोटॉन, तो इलेक्ट्रॉन से ज्यादा मास प्रोटॉन का, प्रोटॉन से ज्यादा मास ड्यूट्रॉन का, ड्यूट्रॉन का, और ड्यूट्रॉन से भी ज्यादा मास किसका? अल्फा कण का। हो गया कि नहीं बताओ? इलेक्ट्रॉन का मास सबसे कम, फिर प्रोटॉन, फिर ड्यूट्रॉन और फिर, तो यहां पे आप किसको चुनोगे? तो आप खुद से सोचना है कि यहां पे पी स्क्वायर गतिज ऊर्जा सबसे अधिक संवेग किसका होगा? तो जिसका द्रव्यमान ज्यादा उसका संवेग ज्यादा। तो अल्फा कण का द्रव्यमान ज्यादा, क्योंकि अल्फा कण का द्रव्यमान प्रोटॉन के चार, चार प्रोटॉन के द्रव्यमान के बराबर है। मास ऑफ प्रोटॉन, चार प्रोटॉन का द्रव्यमान जितना होता है उतना एक अल्फा कण का प्रोटॉन होता है। और दूसरी बात, अल्फा कण का आवेश कितना होता है? प्रोटॉन के दो आवेश के बराबर होता है। तो अल्फा कण का आवेश प्रोटॉन के दो आवेश के बराबर होता है। रबड़ को वलनीकृत करना है, रबड़, रबड़ किसका बहुलक है? आइसोप्रीन नाम सुने होंगे, आइसोप्रीन। आइसोप्रीन से हम रबड़ बनाते हैं। रबड़ एक प्रकार का संश्लेषित प्राकृतिक बहुलक है, लेकिन जब इसमें हम वलनीकरण की प्रक्रिया करेंगे तो वलनीकरण की प्रक्रिया से यही सल्फर जो है और ज्यादा मजबूत हो जाएगा। और इसमें वलनीकरण की प्रक्रिया में हम किसका इस्तेमाल करेंगे? सल्फर का इस्तेमाल करेंगे। और अगर आपसे पूछ रहा है लाल ब्रोमीन के बारे में, आप कहेंगे सर जी लाल तरल अधातु है। ये कैसा है? लाल तरल अधातु है। बोलो भैया क्लियर है? कैसा है? लाल तरल अधातु है, एकमात्र अधातु है जो द्रव अवस्था में है। वैसे फास्फोरस के बारे में बात करते हैं तो फास्फोरस के कितने, बताना, फास्फोरस के कितने अपरूप है, फास्फोरस के कितने एलोट्रॉप्स हैं? तीन। कौन कौन से? लाल फास्फोरस, लाल फास्फोरस माचिस में इस्तेमाल करते हैं, सफेद फास्फोरस चूहा मारना हो सफेद फास्फोरस, और तीसरा है काला फास्फोरस। तो आप जानते हैं जैसे, हाँ बिल्कुल, जैसे एनपीके के बारे में ध्यान दीजिएगा, एन से नाइट्रोजन, एन से क्या होता है भाई? नाइट्रोजन, पी से क्या होता है? फास्फोरस, और के से क्या होता है? पोटेशियम, के से क्या होता है? पोटेशियम। तो नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम, ये तीनों का काम क्या है? ओके सुगंधा बिल्कुल आइए। तो ये तीनों क्या है? उर्वरक में इस्तेमाल करते हैं, और यही काला फास्फोरस आपका उर्वरक में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यहां पर पूछा है कौन सा समस्थानिक ट्यूमर का पता लगाता है। आइसो, आइसो का मतलब होता है सेम और टोप का मतलब होता है प्लेस। तो जो सेम प्लेस पर हो वही आइसोटोप है। और सेम प्लेस पर कौन होगा? जिसका परमाणु क्रमांक सेम होगा। अगर किसी एलिमेंट का परमाणु क्रमांक सेम है तो वो समस्थानिक है, और परमाणु क्रमांक सेम तब होगा जब प्रोटॉन की संख्या सेम होगी। ध्यान दीजिएगा, एटॉमिक नंबर जो बोला गया वो हमेशा प्रोटॉन की संख्या को बोला गया। किसको बोला गया? प्रोटॉन की संख्या को बोला गया। यहां पर आपसे पूछ लिया आर्सेनिक, कोबाल्ट, यूरेनियम। यूरेनियम 235 तो ईंधन है, नाभिकीय ईंधन है, न्यूक्लियर फ्यूल है। बोलो क्लियर है? कौन सा है? न्यूक्लियर फ्यूल है। तो सबने एक जवाब दिया सर जी cobalt 60 is the right, right choice. चलिए अगले सवाल के तरफ चलते हैं। कार्बोहाइड्रेट के अलावा हमारे आहार में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है? आप जो भी भोजन करते हैं उससे ऊर्जा और पोषण प्राप्त होता है। विटामिन से ऊर्जा प्राप्त नहीं होता है, नो एनर्जी। विटामिन कभी भी ऊर्जा नहीं देता, लेकिन मेटाबॉलिक एक्टिविटी को रेगुलेट करता है जिससे ऊर्जा प्राप्त होती है। विटामिन कार्बनिक यौगिक होते हैं। और वसा के बारे में आपका क्या ख्याल है? कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से निर्मित है। हाइड्रोजन की संख्या ऑक्सीजन के तुलना में ज्यादा है। कार्बोहाइड्रेट भी कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से निर्मित है, इसमें ऑक्सीजन ज्यादा है। पूछेगा क्या अंतर है कार्बोहाइड्रेट और वसा में, कहिएगा कि कार्बोहाइड्रेट भी कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन से बना है, लेकिन इसमें ऑक्सीजन ज्यादा है और वसा में हाइड्रोजन ज्यादा है। वसा भी ऊर्जा का मुख्य स्रोत है और एक ग्राम वसा से 9 किलो कैलोरी पर ग्राम ऊर्जा प्राप्त होती है। चलिए अगले सवाल के तरफ चलते हैं। प्रोटीन जो है ये बॉडी बिल्डिंग एलिमेंट है, लेकिन इसमें चार तत्व पाए जाते हैं, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन। ये वही प्रोटीन है जिस अमीनो अम्ल के द्वारा बनते हैं। अमीनो अम्ल, नाम में देखो अमीनो और अम्ल, तो कार्बन में एक अमीनो ग्रुप होगा और एक अम्ल का ग्रुप होगा। अमीनो अम्ल में एक एल्किल समूह और एक हाइड्रोजन। अमीनो अम्ल NH2 COOH, एल्किल समूह और हाइड्रोजन, ये अमीनो अम्ल का फार्मूला है जिससे प्रोटीन का निर्माण हुआ है। और प्रोटीन जो है पेप्टाइड बॉन्ड बनाता है। क्या बॉन्ड बनाता है? Peptide bond. अगला सवाल देखिएगा एक बार क्लास में एकदम धमाकेदार तरीके से शेयर लाइक तो जरूर ठोकिएगा। स्कर्वी रोग पूछा है, स्कर्वी रोग। कुछ लोगों को गन्ना दे दिया जाता है, दांत टूट जाता है। दांत टूट क्या जाता है? हिलने लगता है। कहते हैं सर जी दांत बहुत कमजोर है। मसूड़ों से ब्लड आ जाता है, गम से, मसूड़ों से क्या आता है? ब्लड।
मसूड़ों से ब्लड आता है, मसूड़े कमजोर है तो यहां पर स्कर्वी रोग विटामिन सी की कमी से होते हैं। अगर शरीर में विटामिन सी की कमी से, अब विटामिन सी मिलेगा कहां? खट्टे फल में, खट्टे फलों में मिलता है, सिट्रस फ्रूट में मिलता है। जितने जूसी फ्रूट है, जितने फाइबर वाले फ्रूट है, उसमें मिलता है मेरे भाई। और ये विटामिन सी का नाम क्या है? नाम लोग भूल जाते हैं। विटामिन ए का नाम रेटिनॉल है, विटामिन के का नाम फिलोक्विनोन है, के का नाम क्या है? फिलोक्विनोन, ए का नाम क्या है? रेटिनॉल है। और विटामिन बी ट्वेल्व का नाम क्या है? तो साइनोकोबालामिन है, साइनोकोबालामिन। और पूछेगा कौन से विटामिन में साइनोकोबालामिन है, कौन से विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है, तो आपको बताना है सर जी विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है। बी ट्वेल्व की कमी से क्या होता है? पर्नीशियस एनीमिया। और फाइब्रिनोजन क्या करता है बता दो मेरे भाई। फाइब्रिनोजन ब्लड की क्लाटिंग कराता है, रुधिर का थक्का जमाता है। लेकिन अगर पूछ दे हिपेरिन क्या करता है, तो कह देना sir ji heparin prevent blood clotting, ये ब्लड क्लाटिंग को रोकता है। कहेंगे इसकी जगह आवश्यकता कहां है? जब ब्लड का टेस्ट कराते हो ना, या आपके आपके शरीर में जो ब्लड घूमता है वहां अगर थक्का जम जाए तो कहां घूम पाएगा? वहां पे हिपेरिन पाया जाता है। क्या पाया जाता है भाई? हिपेरिन पाया जाता है। यहां पर पूछा है टेरिडोफाइटा वर्ग के पौधों में कौन सा संवहन उत्तक पाया जाता है? प्लांट के बारे में पढ़े होंगे, प्लांट में पहला समूह क्या है? थैलोफाइटा। थैलोफाइटा के बारे में याद है? शैवाल का समूह है, शैवाल। अच्छा, शैवाल का अध्ययन क्या कहलाता है? पूछता है शैवाल का अध्ययन, शैवाल का अध्ययन क्या कहलाता है मेरे भाई? फाइकोलॉजी। शैवाल का अध्ययन क्या कहलाता है? फाइकोलॉजी। याद करिए, शैवाल का अध्ययन क्या कहलाता है? फाइकोलॉजी। और इसमें, इस थैलोफाइटा में रूट भी नहीं पाया जाता, स्टेम भी नहीं पाया जाता, लीफ भी, ये तीनों एब्सेंट होते, नहीं पाए जाते। प्लांट का जो दूसरा समूह है उसको कहते हैं सर जी ब्रायोफाइटा। अच्छा, ब्रायोफाइटा में क्या होता है? तो ब्रायोफाइटा में सर जी जानते हैं क्या होता है? इस ये, ये जल में भी पाया जाता है और स्थल पे भी पाया जाता है। इसको उभयचर कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? उभयचर। पादप जगत का उभयचर कौन है? ब्रायोफाइटा है। हाँ, क्या है?
लेकिन यहां पर जाइलम और फ्लोएम जो है दोनों पहली बार, प्रथम बार, ठीक है, पहली बार यहां पर आया है। अगला जवाब देखिएगा, नेरिस फेरिटिमा केचुआ और हिरुडिनेरिया यानी रक्त चूसक जोंक किस संघ के उदाहरण है? अच्छा, वनस्पति विज्ञान हटा है, अच्छा इसका जवाब दीजिएगा, वनस्पति, हाँ बिल्कुल, इसका जवाब क्या होगा हिरुडिनेरिया और केचुआ के बारे में? अगर हम केचुआ की बात करेंगे या हिरुडिनेरिया की बात करेंगे तो यहां पे याद रखिएगा कि यहां पे एनिलिडा संघ के ये जीव हैं और इनमें आपको ध्यान पे रखना है, इसमें ब्लड वस्कुलर सिस्टम पाया गया था, blood vascular system close type का पाया गया था जो केवल दो में पाया गया, एक कार्डेटा में और एक एनिलिडा में। तो कार्डेटा हो या एनिलिडा हो, कार्डेटा संघ की बात करें या एनिलिडा संघ की बात करें, एनिलिडा, इन दोनों में क्या पाया गया? क्लोज्ड टाइप। क्या पाया गया? Close type blood vascular system, blood vascular system पाया गया। अच्छा, आर्थ्रोपोडा में कैसा पाया गया? ओपन सिस्टम पाया गया, खुला तंत्र। और सबसे अधिक जीव इस पूरे पृथ्वी पर, सबसे अधिक जीवों की संख्या कहां मिलेगी? सबसे अधिक जीव किस संघ में मिलेंगे? आपको जवाब देना है, सबसे अधिक जीवों की संख्या किस संघ में है? बहुत बढ़िया। और दूसरा सबसे ज्यादा जीवों का, हाँ, लार्जेस्ट, लार्जेस्ट फाइलम कौन सा है? सबसे अधिक जीव दूसरे नंबर पर कौन है? तो पहले पर कहेंगे गुरुजी आर्थ्रोपोडा है और दूसरे पर गुरुजी मोलस्का है। दूसरे पर क्या है भाई? मोलस्का है। क्लियर है? आर्थ्रोपोडा और मोलस्का, पहले पर आर्थ्रोपोडा, दूसरे पर मोलस्का। अगला सवाल कह रहा है कि अलग अलग परमाणु संख्या और समान, देखिएगा परमाणु संख्या को अलग कर दिया और द्रव्यमान संख्या को समान कर दिया। तो जब भी परमाणु संख्या अलग होगी और जैसे परमाणु संख्या अलग हो गया लेकिन द्रव्यमान संख्या समान हो जाए, ऐसे को हम क्या कहेंगे? आइसोबार कहेंगे। ऐसे को हम क्या कहेंगे? आइसोबार कहेंगे, समभारी कहेंगे। अच्छा, आइसोटोन्स किसे कहेंगे? इसमें न्यूट्रॉन की संख्या क्या होती है? समान होती है, न्यूट्रॉन समान होते हैं। आइसो इलेक्ट्रॉनिक में क्या होता है? तो आइसो इलेक्ट्रॉनिक में इलेक्ट्रॉन समान होते हैं, आइसो इलेक्ट्रॉनिक में इलेक्ट्रॉन समान होते हैं। अच्छा, आइसोएस्टर में क्या होता है? तो आइसोएस्टर को हम समविन्यासी कहते हैं। समविन्यासी में क्या होता है? एटम सेम होते हैं और आपके क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन भी सेम होते हैं।
एटम और इलेक्ट्रॉन सेम होते हैं, एटम और इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं? सेम होते हैं। अगला सवाल देखिएगा, अगला क्या पूछा है, कपड़ों और बर्तन को साफ करने के लिए जो डिटर्जेंट का हम प्रयोग करते हैं, आपको याद होगा बेकिंग सोडा, आपको याद होगा वॉशिंग सोडा, इसी में से एक जवाब आपको देना है, क्या होगा इसका जवाब? दिक्कत की बात यहां पे है कि वॉशिंग सोडा में क्या पाया जाता है, कहते हैं सर जी वॉशिंग सोडा में तो कार्बोनेट पाया जाता है, तो यहां पे कार्बोनेट तो है नहीं, बाइकार्बोनेट तो बेकिंग सोडा है। बेकिंग सोडा हम किसको कहते हैं? बाइकार्बोनेट को। यहां पे नाइट्रेट है, सल्फोनेट है। सल्फोनेट क्या करता है? वॉशिंग का सल्फोनेट क्या करता है? तो सल्फोनेट बिल्कुल डिटर्जेंट के तौर पे काम करता है, डिटर्जेंट का काम करता है। वैसे ऑक्जेलिक एसिड क्या करता है? आला जानते होंगे, कपड़ों से रंग उड़ाने का काम। ब्लीचिंग पाउडर का नाम सुना होगा, ये सब, हाँ ब्लीचिंग पाउडर फार्मूला आपको पता है C A O C L two. Oxalic acid का सी डबल ओ एच और सी डबल ओ एच, यही फार्मूला है ऑक्जेलिक एसिड का। तो ये दोनों क्या करते हैं? विरंजन का काम करते हैं, रंग उड़ाने का काम करते हैं कपड़े से। हाँ, ऑक्जेलिक एसिड टमाटर में मिलेगा। अब यहां पर पूछा है ओजोन छिद्र के लिए कौन सा प्रदूषक जिम्मेदार है? प्रदूषक किसे कहते हैं? जो प्रदूषण को फैलाते हैं। प्रदूषक प्राथमिक स्तर के और द्वितीयक स्तर के। प्राइमरी पॉल्यूटेंट जो होते हैं अपने मूल स्तर पर प्रदूषण को फैलाते हैं, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड, जैसे नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ये अपने मूल स्वरूप में, पॉलीथीन जैसे डीडीटी, ये अपने मूल स्वरूप में प्रदूषण फैलाएगा, जैसे भारी धातु। लेकिन जो द्वितीयक प्रदूषक होते हैं, सेकेंडरी पॉल्यूटेंट, वो अपना स्वरूप बदल लेते हैं, क्रिया कर लेते हैं, जैसे पैन परऑक्सी एसिटिल नाइट्रेट। जैसे अगर हम बात करें सेकेंडरी पॉल्यूटेंट के अलावा तो हम बात करेंगे किसका भैया? SO3, जैसे हम ओजोन, ये सब सेकेंडरी पॉल्यूटेंट है। लेकिन ओजोन के लेयर में होल करने का काम, ओजोन के लेयर में होल करने का काम किसका है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। किसका है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। यहां पर जवाब देना है, उच्च ऑक्टेन ईंधनों के उत्पादन में उत्प्रेरक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? यहां पर जवाब दीजिएगा। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग मेरे सारे भाइयों को, एकदम जबरदस्त एनर्जी के साथ आज एकदम धुआं उड़ा दीजिए यार। बिल्कुल क्या होने वाला है पूछा है उच्च, हाँ H two S O four, H two O, H C L, H F, आप जानते हैं इसमें से कौन ऐसा होगा जो उच्च ऑक्टेन ईंधन, कहेंगे सर जी ये ऑक्टेन जो है ये पेट्रोल में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? पेट्रोल में। पेट्रोल हाइड्रोकार्बन है। ऐसे सीटेन में क्या पाया जा, सीटेन कहां पाया जाता है? डीजल में पाया जाता है सर जी, डीजल में। तो पेट्रोल के लिए कैटलिस्ट का काम कौन करेगा? सल्फ्यूरिक एसिड करेगा। और इसी सल्फ्यूरिक एसिड को किंग ऑफ एसिड कहा गया, इसी को ऑयल ऑफ विट्रॉल कहा गया। इसी सल्फ्यूरिक एसिड को king of acid, oil of vitriol या बैटरी एसिड कहा गया। क्या कहा गया? Battery acid. चलिए अगले सवाल के तरफ चलते हैं भाई। बताना कौन सा सबसे शुद्ध तत्व है। देखिएगा तत्व की बात पूछा है, सबसे शुद्ध तत्व क्या है? आइए क्या जवाब देंगे। यहां देखिएगा, अगर हम पूरे ब्रह्मांड की बात करें तो ब्रह्मांड किससे मिलकर बना है? पदार्थ से। पदार्थ किससे मिलकर बना है? यौगिक से। यौगिकों का निर्माण अणुओं से होता है, और अणुओं का निर्माण किससे होता है? कहेंगे सर जी परमाणु से। और परमाणु का निर्माण किससे होता है? तो कहेंगे सर जी अस्थाई कण से। अस्थाई कण कौन से होते हैं? तो प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन। इसको एटम कहते हैं, इसको मॉलिक्यूल कहते हैं, मॉलिक्यूल। इसको कंपाउंड कहते हैं, कंपाउंड कहते हैं। इसको सबस्टांस कहते हैं, सबस्टांस, सबस्टांस कहते हैं। और दूसरा अस्थाई कण होते हैं, अस्थाई कण मैप होता है, meson, anti proton, positron, meson, anti proton और पॉजिट्रॉन। पॉजिट्रॉन के खोजकर्ता है एंडरसन। पॉजिट्रॉन एक एंटी पार्टिकल है, है ना। तो चलिएगा यहां पर पूछा है क्या होगा, तो सोडियम होगा। पूछा है विटामिन डी अनिवार्य है, भैया विटामिन डी पूछा हुआ है। विटामिन डी कहां पे निर्मित होता है? त्वचा में। सबसे अति शीघ्र निर्मित होता है, अति शीघ्र। सबसे तेजी से निर्मित होने वाला विटामिन कौन? सबसे तेजी से निर्मित होने वाला विटामिन कौन? तो क्या बोलेंगे? Vitamin D. अब आपसे पूछा है कि ऑस्टियोथोरेसिस, अब देखिएगा क्या पहला ऑप्शन गलत लग रहा है क्या आपको? आर्थराइटिस से बचने के लिए हम क्या करेंगे? दोनों का जवाब दीजिएगा। मजबूत तथा स्वस्थ अस्थियों को बनाने के लिए, भोजन से कैल्शियम के अवशोषण के लिए, भोजन से मैग्नीशियम के अवशोषण के लिए, विटामिन डी ऑस्टियोआर्थराइटिस से बचने के लिए, यहां पे बहुत सारे ऑप्शन आपके बड़े क्लोज के हैं। मजबूत तथा स्वस्थ अस्थियां बनाने के लिए ये आंसर भी सही है। भोजन से कैल्शियम के अवशोषण के लिए ज्यादा अच्छा, जब अवशोषण होगा तभी क्या होगी, अस्थि का निर्माण होगा। मेरी भाई एक बात बताओ, जब विटामिन, जब कैल्शियम का अवशोषण होगा तभी क्या बनेगी, अस्थि। थोड़ा सोचो, क्लियर है कि नहीं? हाँ, भोजन से जब कैल्शियम का अवशोषण होगा तभी क्या होगा, अस्थि का निर्माण होगा, और जब अस्थि का निर्माण होगा तो ऑस्टियोआर्थराइटिस नहीं होगा। क्लियर है ना? चलिए, तो यहां पे थोड़ा सोचना है, रक्त का कौन सा घटक रक्त में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है? तो आप जानते हैं तरल संयोजी ऊतक के बारे में बात करें तो तरल संयोजी ऊतक कौन से होते हैं? तो आप कहेंगे सर जी रुधिर होता है, साथ में लसिका होता है, ये दोनों के दोनों तरल संयोजी ऊतक होते हैं। यानी लाल रक्त कोशिकाएं जो होती है, ए, नहीं, लाल रक्त कोशिकाएं जो होती है आरबीसी, इसको इरिथ्रोसाइट कहते हैं भाई। क्या कहते हैं? इरिथ्रोसाइट कहते हैं। और यहां पर प्लाज्मा जो होता है पचपन प्रतिशत है, सबसे अधिक होता है। ये अपशिष्ट पदार्थ का परिवहन करता है, ये थोड़ा बहुत ऑक्सीजन, थोड़ा बहुत कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन करता है। ठीक है, श्वेत रक्त कणिकाएं सैनिकों के तरह काम करती हैं। पूछा है कौन सा इसमें है जो काला जार, जिसके कारण काला जार होता है? काला जार किसके कारण होता है? कौन कौन से जोन से? अब मान लीजिए सबका आप जोन पता कर लीजिए कौन कौन से जोन से। बहुत बढ़िया, जल्दी बताओ भाई। यहां पर अगर हम स्लीपिंग सिकनेस पूछते, स्लीपिंग सिकनेस, तो क्या जवाब आता स्लीपिंग सिकनेस का? कहते सर जी ट्रिपेनोसोमा ब्रूसी जो होता है, ट्रिपेनोसोमा ब्रूसी, यही स्लीपिंग सिकनेस का कारण है और इसके लिए सीसी मक्खी जो है जिम्मेदार है, सीसी फ्लाई। लेकिन यहां पर पूछा है तो लिचमानिया जिम्मेदार है। कौन जिम्मेदार है यहां पर? लिचमानिया। चलिए, बड़ा देर कर दी। यहां पर पूछा है संरचनाओं में कौन से युग्म प्रायः पादप और जंतु दोनों कोशिकाओं में पाए जाते हैं? कोशिका भित्ति केवल कहां पाई जाती है? प्लांट में। न्यूक्लियस और क्लोरोप्लास्ट प्लांट में, कोशिका कला और अंतःद्रवी जलिका दोनों में, कोशिका भित्ति केवल प्लांट में। कौन दोनों में पाई जाती है? तो सी ऑप्शन वाले एकदम सही है। अगला सवाल देखिएगा, पूछा है गतिज ऊर्जा कितनी है। गतिज ऊर्जा का सवाल दिया है, वेग दिया है और आपके पास द्रव्यमान दिया है। तो ये जल्दी से जवाब दीजिएगा, आप ही बताएं इसका आंसर क्या होगा। गुणा करना है, बिल्कुल। यहां पर 22 गुणे 5 गुणे 5, तो यहां पर 11 हो गया, ग्यारह गुणे पच्चीस क्या होगा भाई? 275 जूल होगा क्या? 275 जूल होगा। बहुत बढ़िया, 270। एक और देते हैं, सेम सवाल है, पूछा है, ऐसा सेम नहीं है, थोड़ा अलग है। वस्तु की गतिज ऊर्जा 120 जूल है, द्रव्यमान 15 किलोग्राम है, वेग पूछा है, तो गतिज ऊर्जा का न्यूमेरिकल आए। भाई कैसे न्यूमेरिकल करते हैं, बच्चे से न्यूमेरिकल नहीं होता है, डर जाता है, सोचता है कि साइंस इतना इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट, तैयारी नहीं होगी, रेलवे का सपना छोड़ दीजिए। काइनेटिक एनर्जी 120 जूल है, जैसे बता रहा हूं वैसा लिखिए। मास कितना है 15 और वेलोसिटी का स्क्वायर ऐसे रहने दीजिए। 120 में 2 से गुणा करेंगे 240, 15 आ गया नीचे, इधर आ गया we square. 5 से काटिए, 5 तिया 15, 5 चौको 20, 5 अट्ठे 40। 3 से काटिए, 8 4 12 है, कट जाएगा, 3 एकम 3 और 18, 3 छके 18, वी स्क्वायर, वी का मान क्या आएगा 4। अब यहां पर मैथ वाला बच्चा कहता प्लस माइनस 4, भैया ये फिजिक्स पढ़ रहे हो तो 4 मीटर पर सेकेंड। अब देखो मीटर पर सेकेंड ऐसे लिखेंगे और मीटर पर सेकेंड ऐसे लिखेंगे। कई के बार बच्चा ऐसे लिख देता है मीटर पर सेकेंड, ये गलत है, इसका मतलब हो गया मीटर इंटू सेकेंड, ये नहीं होगा। मीटर पर सेकेंड ये वाला आंसर होगा, बी आंसर होगा। बड़ा ध्यान से देखिएगा, आंसर निकाल के गलती होती है भैया। लाइक वाइक नहीं करना है क्या आज? एक जवाब और देखो और इसका आंसर देना है। फारेनहाइट में आज ही मैंने कहा था, फारेनहाइट में 212 डिग्री फारेनहाइट कितने सेंटीग्रेड के बराबर होगा बताओ, कितने सेंटीग्रेड के? 212 डिग्री फारेनहाइट कितने सेंटीग्रेड के बराबर होगा? 100 डिग्री सेंटीग्रेड के। हम कहेंगे 273 केल्विन कितने डिग्री सेंटीग्रेड के बराबर होगा? 0 डिग्री सेंटीग्रेड के। हम कहेंगे 373 केल्विन किसके बराबर होगा? 100 डिग्री सेंटीग्रेड के। पूछा उस वस्तु का ताप क्या होगा? 100 डिग्री सेंटीग्रेड होगा ना। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। जल का अधिकतम घनत्व क्या पूछा है? जल का अधिकतम घनत्व किस तापमान पर होता है? तो जब घनत्व का ग्राफ बनाइएगा घनत्व का, तो 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर एकदम हवा में उड़ जाइएगा। 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर सबसे ज्यादा होगा। दुख की बात यह है यहां फारेनहाइट है, तो फारेनहाइट को आप जानते हैं ना कि डिग्री सेंटीग्रेड बटा 5 डिग्री फारेनहाइट माइनस बत्तीस बटा नौ, यही तो होता है। तो यहां पे अगर फारेनहाइट निकालेंगे, यहां पे से, हाँ फारेनहाइट में निकालेंगे तो क्या होगा, चार बटा पांच, नौ चौको छत्तीस बटा पांच प्लस बत्तीस, इसको जोड़ दीजिए।
यहां पर पांच तिया पंद्रह होता है, यही एक आंसर है। पंद्रह चार पांच नौ पैंतालीस, क्या होगा? 39.2 डिग्री फारेनहाइट। एकदम एग्जैक्ट आंसर तक पहुंचना सीखिए, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखिएगा, ये सवाल कर पाएंगे क्या? 200 ग्राम भार वाले लोहे के टुकड़े पर उष्मा 30 डिग्री सेंटीग्रेड से बढ़ाकर 60 डिग्री कर दी जाती है। टुकड़े पर, हाँ, टुकड़े पर कितनी उष्मा स्थानांतरित की गई थी? लोहे की विशिष्ट उष्मा कल कैलोरी में दिया था। अच्छा, कौन से क्वेश्चन को? 28 नंबर के क्वेश्चन पे। अच्छा, इसमें जीरो छूटा है क्या? गतिज ऊर्जा दी गई है 22 किलोग्राम, क्या इसमें गलती है भाई? 22 और 5 गुणे 5, तो 2 से काटेंगे 11, 25, कहां पे? मुझे तो नहीं लग रहा है भाई सही है भाई, तुम कुछ और पढ़े होगे, यहां पर 50 पढ़े होगे, दूसरा क्वेश्चन रहा होगा, ये क्वेश्चन दूसरा है। यहां पर क्या होगा? Q बराबर आंसर, हाँ बिल्कुल, यहां पर मास कितना दिया है? 200 ग्राम, विशिष्ट उष्मा दिया है 450 और 60 में से 30 घटा देना है, 60 में से 30 को क्या कर देना है? घटा देना है। तो यहां देखिएगा जूल पर केल्विन, केल्विन सेंटीग्रेड में है, दोनों में 273 जोड़ेंगे तो समान अंतर आएगा, 60 में से 30 घटाएंगे तो 30 आएगा। तो यहां पर क्या होगा? Q बराबर एम एस डेल्टा टी। अब यहां से आंसर निकालते हैं। अच्छा, ये किलोग्राम में और ये ग्राम में, तो हजार से भाग देना पड़ेगा। देखिए ये ग्राम में है और ये किसमें है? किलोग्राम में, तो जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो। कहेंगे अब सर जी सही है। अब यहां पर गुणा करना है, बीस तिया साठ गुणे पैंतालीस, यही गुणा कर दो, छह से करो, छह पचे तीस का जीरो हासिल तीन, छह चौको चौबीस, तीन सत्ताईस, यहां पे 2700 joule is the correct answer, D आ गया ना। ऐसे ही आपको न्यूमेरिकल के तरफ जाना है। 100 ग्राम खाद्य तेल में कितनी उष्मा स्थानांतरित की जाए कि इसका तापमान 20 से बढ़कर 20 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ जाए। अब ये डेल्टा टी दे रहा है तो आप निकाल सकते हैं Q बराबर एम एस डेल्टा टी, यहां पर M का मान 100 है और S का मान कितना दिया हुआ है 2.57, देखिएगा, और साथ में 20 डिग्री, लेकिन यहां पर भी किलो है तो हजार से क्या कर दीजिए, भाग कर दीजिए, क्या आ जाएगा, दोनों का गुणा कर दीजिए, दो सते चौदह का चार हासिल एक, दो पचे दस एक ग्यारह, दो दूना चार, कितना आ जाएगा भाई?
एक मिनट एक मिनट मैं फिर से करता हूं। यहां देखिएगा 100 ग्राम दिया हुआ है तो 100 ग्राम को तो किलो में बदलना पड़ेगा क्योंकि यहां किलो है, तो यहां पर हजार से भाग दे दिया। विशिष्ट उष्मा कितना दिया है, 2.57 दिया है, साथ में टेम्परेचर का अंतर तो 20 दिया है, दो जीरो से दो जीरो, एक जीरो से एक जीरो, ये तो इतना आएगा बेटा, इसमें गलत दिया हुआ है, ये आंसर थोड़ा मिला लेना। दो सते चौदह का चार हासिल एक, दो पचे दस एक ग्यारह का एक, दो दूना चार एक पांच, बेटा इतना जूल आएगा, ये किलो जूल में नहीं आएगा, जूल में आएगा। किलो जूल इसलिए मैंने नहीं लिखा क्योंकि यहां ग्राम लिखा है, देखो ग्राम लिखा है और यहां किलो लिखा है, तो ग्राम को किलो में बदलना पड़ेगा ना, या आंसर में हो सकता है इस क्वेश्चन में 100 किलो दिया हो, जब 100 किलोग्राम देगा तो आंसर 5 आएगा, है ना, 100 किलो देगा तो आंसर। अच्छा यहां पर 5 जूल तो है, मैं ध्यान ही नहीं दिया, ठीक है सॉरी, आंसर तो दिया था बेटा, मैं ध्यान नहीं दिया, मुझे लगा सब किलो जूल में। चलिए तो इसी के साथ एक सवाल और कराते हैं, एक सवाल और कराते हैं। पूछा है संधारित्रों की समतुल्य धारिता, श्रेणी क्रम में आप ऐसे जोड़ते, श्रेणी क्रम में कैसे जोड़ते हैं, एक बटा सी बराबर एक बटा सी वन प्लस एक बटा सी टू प्लस एक बटा सी थ्री, या अगर सब समान होते हैं तो संख्या से भाग दीजिए, सब समान होगा तो संख्या से भाग दीजिए, ठीक है। तो यहां पे क्या होगा, चार बटा तीन माइक्रोफैरेड। चलिए अगले आखिरी सवाल पे चलते हैं। ये क्या है, कह रहा है ऊर्जा पूछ रहा है और आर प्रतिरोध दिया है, धारा दिया है, समय दिया है, तो H बराबर होता है I square R into T, ठीक है। अब I कितना दिया है, पांच गुणे पांच, आर कितना दिया है दो, टाइम तीस मिनट है तो साठ से गुणा कर दीजिए। अब आंसर निकालिए कितना आएगा भाई, पचास पच्चीस दुना पचास, और यहां पे छह त्रि अठारह, अठारह सौ, अठारह पच्चे नब्बे, अठारह पच्चे नब्बे, तीन जीरो है, ये आएगा, यानी नौ गुणे दस की घात चार जूल, ये आंसर आएगा। तो चलिए इसी के साथ आज के सेशन को यही समाप्त करते हैं। अगर आप चालक बैच से जुड़ना चाहते हैं तो आपको याद रखना है कि सीधा MD Classes के पेड बैच में एप्लीकेशन में जाकर पेड कोर्स में जाइए। हाँ बिल्कुल, यहां पर कूपन कोड आप ALP10 इस्तेमाल कर सकते हैं और इसी कूपन कोड से ये आपका चार सौ उनचास हो जाएगा चार सौ निन्यानवे की जगह पे, ठीक है। चलिए, अगर आपको पेड बैच में जुड़ने के लिए एप्लीकेशन डाउनलोड करना है तो MD Classes ऑफिशियल सर्च कीजिएगा, नाम नंबर रजिस्टर करके पेड कोर्स में जाइएगा, ठीक है।
विशाल जी भैया क्षमा चाहेंगे भाई अगर बिल्कुल आपको किसी बात पे आहत हुआ हो। एक क्वेश्चन आप पूछ रहे थे, अब उस क्वेश्चन के बारे में भैया हमने तो चेक कर लिया था, मेरे हिसाब से तो वही आंसर आया है, आप भी एक बार सॉल्व करके भेज दीजिएगा, ठीक है। चलिए हाँ चलिए, बाकी सभी लोग मस्त रहे, जबरदस्त रहे, फिर मिलते हैं कल। और जस्ट जीएस की क्लास शुरू होने वाली है, जस्ट आपकी किसकी क्लास शुरू होने वाली है, जीएस की क्लास शुरू होने वाली है। तो हम लोग जीएस पढ़ेंगे एकदम धमाकेदार अंदाज में, जबरदस्त अंदाज में। और ये जो सवाल आज हम रहने दे रहे हैं इसको कल पढ़ाते हैं। चलिए, तो सभी को बहुत बहुत धन्यवाद आज के सेशन में जुड़ने के लिए। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच।